Hello everyone, welcome to just I Q. Just I Q की इस वीडियो में हम बात करेंगे 26 मई के करंट अफेयर की। तो करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। पहले क्विज का पार्ट कर लेते हैं। क्विज का फर्स्ट क्वेश्चन है, बीसीसीआई की चयन समिति के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जो बीसीसीआई है, क्रिकेट बोर्ड है, इसका चयन समिति के द्वारा अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? विंग्स 2020 किस एयरपोर्ट पर आयोजित किया गया था? कौन से एयरपोर्ट के ऊपर जो है विंग्स दो, 2020 का ये आयोजित किया गया? आहार का 35वां संस्करण खाद्य और आतिथ्य मेला किस शहर में आयोजित किया गया था? प्रतिष्ठित international women of courage award 2020 किसने जीता है? महाराष्ट्र सरकार ने किस हवाई अड्डे का नाम बदलकर छत्रपति संभाजी महाराज हवाई अड्डा कर दिया है? नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र के पूर्व प्रमुख जेवियर पेरेज डी कुलेर का निधन किस देश का प्रधानमंत्री थे ये? इसमें पूछा है, उनका निधन हो गया और वे पूछा है कि कौन से देश के प्रधानमंत्री थे। और 500 मैचों में टी ट्वेंटी जो क्रिकेट के इतिहास में पहला खिलाड़ी कौन बना है जिसने टी ट्वेंटी के अंदर 500 मैच खेले हों। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, नैनो विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आइकनोसेट किस शहर में आयोजित किया गया था? भारत के विदेश सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भारतीय नौसेना की पहला, पहली महिला पायलट बनकर इतिहास किसने बनाया? नेक्स्ट क्वेश्चन है, नए वित्त सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वित्त सचिव बनाए गए हैं, उनका नाम क्या है? ट्रेड संबंधी अवैध वित्तीय प्रवाह पर वैश्विक वित्तीय अखंडता की हालिया रिपोर्ट के अनुसार भारत का रैंक इसके अंदर क्या है? कौन सा देश अब बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2020 की मेजबानी करेगा? जनेजा जनसता किस देश का नया प्रधानमंत्री बन गया है? चौथा वैश्विक आयुर्वेदिक महोत्सव किस शहर में आयोजित किया जाएगा? तो ये क्वेश्चन है। अब इनके आंसर कर लेते हैं। आंसर फर्स्ट क्वेश्चन का जो आंसर है, बीसीसीआई के जो अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है उनका नाम है सुनील जोशी। सुनील जोशी को जो है बीसीसीआई की चयन समिति के द्वारा अध्यक्ष चुना गया है। सुनील जोशी इनका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विंग्स 2020 के लिए जो एयरपोर्ट विंग्स 2020 जो है किस और कौन से एयरपोर्ट पे आयोजित किया गया? तो ये है बेगमपेट हवाई अड्डा है, बेगमपेट एयरपोर्ट है, वहाँ पे इसको जो कि आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, आहार का 35वां संस्करण जो है जिस शहर में किया गया वो है दिल्ली। दिल्ली में इसको आयोजित किया गया था।
और जो प्रतिष्ठित इंटरनेशनल है वीमेन ऑफ करेज, उसके लिए जो जिसने अवार्ड जीता है उनका नाम है जलीला हैदर। इनका नाम है जलीला हैदर, जिन्होंने ये अवार्ड जीता है। और महाराष्ट्र ने जिस हवाई अड्डे का नाम बदलकर रखा है उनका नाम है औरंगाबाद एयरपोर्ट का नाम बदलकर छत्रपति शिवाजी रखा है। औरंगाबाद जो एयरपोर्ट है उसका नाम बदलकर अब संभाजी महाराज हवाई अड्डा रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र पूर्व जो जेवियर पेरेज है उनका निधन हुआ है, वो कौन से देश के प्रधानमंत्री थे? तो ये थे पेरू के प्रधानमंत्री थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। जो 500 मैच खेलने वाले जो टी ट्वेंटी के क्रिकेट के इतिहास में पहले खिलाड़ी बने हैं उनका नाम है किरण किरण पोलार्ड। किरण पोलार्ड इनका नाम है। नैनो विज्ञान और प्रौद्योगिकी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन ये जो है कलकत्ता के अंदर इसको आयोजित किया गया था। कलकत्ता के अंदर इसको आयोजित किया गया। भारत के जो विदेश सचिव है उनका नाम है हर्षवर्धन सिंह, हर्षवर्धन श्रृंगला इनका नाम है, जिनको अब वित्त सचिव नियुक्त, विदेश सचिव नियुक्त किया गया है। भारतीय नौसेना की जो पहली महिला है उनका नाम है शुभांगी, जो पहली महिला पायलट बनकर इतिहास बनाया है, इनका नाम है शुभांगी। और नेक्स्ट चलते हैं नए वित्त सचिव के रूप में वित्त सचिव का पूछा है इसमें, अब वित्त सचिव का नाम है अजय भूषण पांडे, जिनको अभी भी नए वित्त सचिव नियुक्त किए गए हैं, तो अजय भूषण पांडे इनका नाम है। ट्रेड संबंधी अवैध वित्तीय प्रवाह वैश्विक वित्तीय अखंडता की हालिया रिपोर्ट के अनुसार भारत का जो रैंक है वो तीसरा स्थान है, थर्ड पोजीशन है इसके अंदर। और जो बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप 2020 की जो मेजबानी करेगा वो देश है फिलीपींस। फिलीपींस के अंदर बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप की मेजबानी होगी। और जनेजा जनसत्ता किस देश का नया प्रधानमंत्री बना है? तो ये है स्लोवेनिया के प्रधानमंत्री बने हैं, स्लोवेनिया के ये प्रधानमंत्री हैं। और चौथा वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव किस शहर में आयोजित होगा? तो ये होगा कोच्चि के अंदर इसको आयोजित किया जाएगा। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब करते हैं आज के करंट अफेयर। और आज के करंट अफेयर का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है बलवीर सिंह दोसांझ का निधन हो गया, वह कौन थे? तो वह जाने माने फेमस हॉकी के प्लेयर थे, जिन्होंने अपनी लाइफ में तीन बार ओलंपिक गोल्ड मेडल जीता था। तो ये भी याद रखने वाली बात है। हॉकी के वो प्लेयर थे, अच्छे प्लेयर थे और उन्होंने ओलंपिक के अंदर गोल्ड मेडल जीता था तीन बार, ठीक है। और अगर बात करें तीन बार कब कब, तो ये लंदन ओलंपिक हुए थे 1948 के अंदर, फिर 1952 में, फिर 1956 के अंदर, और 1956 के अंदर वो कप्तान भी रहे थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ऑस्ट्रेलिया के जो टेनिस स्टार थे एशले कूपर, उनका भी हाल ही में निधन हो गया है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इनका नाम पूछ सकता है कि एशले कूपर का किस खेल से संबंध था? तो ये टेनिस के खिलाड़ी थे और कहाँ से थे बिलोंग करते? ऑस्ट्रेलिया के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हाल ही में आर्टरीज अदुरेज ने संन्यास का ऐलान किया तो उनका संबंध किस खेल से है? तो जो उनका खेल है वो है फुटबॉल के वो प्लेयर थे, स्पेनिश फुटबॉल के लिए वो खेलते थे, स्पेनिश के लिए। तो ये भी ध्यान में रखना, उनका जो है संन्यास ले लिया अपने इस खेल से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस राज्य सरकार ने रीस्टार्ट पैकेज के तहत दी जाने वाली पहली किस्त जारी की है? तो ये रीस्टार्ट पैकेज जो है मध्य आंध्र प्रदेश की ये स्कीम थी जिसके तहत उन्होंने अभी अभी पहली किस्त जारी की है। इसका जो उद्देश्य था रीस्टार्ट पैकेज का, लॉकडाउन से जो प्रभावित होने वाले जो micro small and medium enterprises है उनको फिर से शुरू करने और उनको कार्यात्मक बनाने में मदद करने के लिए इन्होंने ये पहली किस्त जारी की है। और फर्स्ट किस्त के तहत इन्होंने जो फर्स्ट किस्त दी है वो साढ़े चार सौ करोड़ रुपए के इन्होंने इसमें दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ग्राम सड़क योजना के तहत ग्रामीण सड़क विकास में किन वस्त्रों का उपयोग किया जाना जरूरी है? जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है इसके तहत उन्होंने जो काम करते हैं उनको कौन से कपड़े जो है उपयोग किया जाना है? तो ये है कोयर जियो टेक्सटाइल से बने हुए ये कपड़ों का, वस्त्रों का उपयोग किया जाना है। इसके अंदर जो सड़क परिवहन मंत्रालय के जो मंत्री हैं उनका नाम है नितिन गडकरी और वो जो है एम एस एम ई के भी मंत्रालय के जी मंत्री हैं। और जो 2019-20 की रिपोर्ट के अनुसार जो भारत के अंदर टोटल सड़क का निर्माण हुआ है वो हुआ था three nine three nine seven nine kilometre. ये बहुत लंबी जो राष्ट्रीय सड़कें हैं 2019-20 में इतनी लंबी ये सड़कें बनाई गई है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फोर्ब्स पत्रिका के अनुसार दुनिया की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली महिला एथलीट कौन बन गई है? तो इनका नाम है Naomi Osaka. Naomi Osaka Forbes की सूची के अंदर पहली महिला एथलीट बन गई है जो सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली। तो ये जो है जापान के लिए टेनिस की खिलाड़ी है, वैसे तो ये जापान के लिए खेलती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। संयुक्त राष्ट्र ने कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ने के लिए शीर्ष 10 वैश्विक पहलों में से खुदोल पहल को सूचीबद्ध किया है। तो ये यूएन के द्वारा इसको किया गया है। तो कोविड नाइन्टीन के खिलाफ लड़ने के लिए 10 वैश्विक पहलों में से जो खुदोल पहल है उसको जो कौन सी किस राज्य के द्वारा सूचीबद्ध किया गया है, तो ये किया गया है मणिपुर के द्वारा इसको सूचीबद्ध किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
किस देश ने ने दुनिया की सबसे तेज इंटरनेट डेटा स्पीड 44.2 टेराबाइट पर सेकंड दर्ज की है? तो ये जो सबसे तेज़ इंटरनेट स्पीड है ये ऑस्ट्रेलिया ने दर्ज की है। तो इसका आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया, जिसने अभी अभी अपनी डेटा की जो स्पीड है 44.2 टेराबाइट पर सेकंड दर्ज की है। दुनिया के सबसे ज़्यादा तेज़ इंटरनेट स्पीड का ये इन्होंने दर्ज किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। विश्व बैंक द्वारा किस भारतीय अर्थशास्त्री को दक्षिण एशिया में जलवायु परिवर्तन और आपदा जोखिम प्रबंधन का प्रैक्टिस मैनेजर नियुक्त किया है? तो इनका नाम है अब्बास झा को जो है वर्ल्ड बैंक के द्वारा अपना पर जलवायु परिवर्तन और आपदा जोखिम के लिए प्रैक्टिस मैनेजर नियुक्त किया गया है। वर्ल्ड बैंक की बात करें तो उनके अध्यक्ष का नाम है डेविड मेलपास और इसका जो हेडक्वार्टर है वो वाशिंगटन डीसी के अंदर है विश्व बैंक का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। लास्ट वीडियो को क्वेश्चन था, फ्लिपकार्ट ने 26 शहरों में होम डिलीवरी के लिए किस भारतीय रिटेल आउटलेट के साथ साझेदारी की है? तो इनमें से आंसर है विशाल मेगा मार्ट के साथ इन्होंने मिलकर ये साझेदारी की है फ्लिपकार्ट ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रेक द चेन कार्टून अभियान का उद्घाटन किस राज्य द्वारा किया गया था? तो अपना आंसर इन चार ऑप्शन में से देना। अपना आंसर जो है कमेंट बॉक्स में लिखना और वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you and God bless you.